क्रेमिया ब्रिज बर अटाक के बाद भड़का मॉस्को इस वक्की बड़ी ख़वार विद दे विज्वल्स मॉस्को ने क्रेमिया ब्रिज अटाक को कहा आतंकी हमला ये बड़ी ख़वर मैं आपको बता रहा हूँ क्रेमिया ब्रिज़ पर अटाक के बाद भड़का मौस को तस्वीरे देखिए कैसे क्रेमिया ब्रिज़ को उड़ाया गया है ये पूरी खबर हम आपको दिखाने वाले है लेकिन इस सब के बीच में एक और खबर और दोनों खबरों के साथ मैं सीधे चलूँगा मनीश बास कर्च ब्रिज़ पर हमले के बाद बनाया गया जश्टन दिखाईए ज़रा वीडियो कर्च ब्रिज़ पर हमले के बाद बनाया गया जश्ट यूकरेन में रूसी डिफेंस का उड़ाया गया मजाक ये देखिए तस्वीरे, यूक्रेन में रूसी डिफेंस का मजा खुलाए गया, दोनों ब्रेकिंग, दोनों शॉट एक साथ दिखाएए, दोनों ब्रेकिंग, दोनों शॉट, एक तरफ ब्रिज कोड़ा दिया गया, दूसी तरफ यूक्रेन में जश्ट्र मनाय जा रहा है उस बड़ी ख़़र, कीव और में एरेड अलएर्ट, इसमग की बड़ी ख़़र, ब्रेक करिए। डोनस, पोल्टावा, सूमी में एरेड अलएर्ट, दिखाएए जरा। चोथी ब्रेकिंग न्यूज, ब्लाक सी में रूस का बड़ा मूवमेंट इस वक्की बड़ी खबर, ब्लाक सी में रूस के 10 शिप आक्शन में पाचवी बड़ी खबर, जैपुरेज्जिया में इस वक्त धमा के रिपोर्ट किया जाने, डोनिस्क नेप्रोपेत्रोविस्क में भी अटाक रिपोर्ट किया जाना है, इस वक्त की बड़ी खबर, च्छटी बड़ी खाबर विद्ध विज्वल क्रामा तोरिस्क में रूस का बड़ा अटाइक ब्रेक करिए क्रामा तोरिस्क में रूस का बड़ा अटाइक डोरिस्क में रूस की भी शर्म बंबारी साथ वी बड़ी खाबर विज्वल देखिए अलास्का में आए भूकम के आई तस्वीर है दिखाईए ज़रा विज्वाल दिखाईए कैसे सब कुछ हिलने लगता है मैं जाओंगा ब्रेकिंग का ब्यूजिक यहाँ रखे यह देखे अलास्का में 7.1 की तीवता का भूकम पाया नो अंबियंज यह तस्वीर है देखे किस तरीके से 7.1 की तीवता के भूकम के बाद अलास्का में सब कुछ हिलने लग गया यह देखे भूकम के जटके महसूस के गए शुरुआत हुई और उसके बाद यह देखे किस तरीके से वहाँ पर सब कुछ हिलने लग गया यह देखे इस सब के बीच में एक और बड़ी कबर आइसलेंड में फटा जौना मुकी ब्रेक करिए यह वोई जगे जहांपर 2021 में आठ सो साल के बाद जौना मुकी फटा था लोकेशन चेंज करिया अलास का नहीं है आइसलेंड में जौना मुकी फटने की तस्वीर यह आइसलेंड का मशूर टूरسपॉट है फरेग्डा डॉलस वजाल जहां से तस्वीरे आई हैं यह देखिए आइसलेंड में जौना मुकी फटा इसकी तस्वीरे में दिखा रहू हूँ इसी के साथ आठो ब्रेकिंग दिखाई है उसके बाद सीधे में चलूँगा मनीश के पास सीधे दिखाई है आठो ब्रेकिंग और सभी मेहमानों को हम दिखाएंगे बड़ी कबर क्रेमिया ब्रिच्बर अट्राक से फड़का बॉस को इसको टेर्विस अटाक बताया है जोनेस को नेपरो पेत्रोविस में अटाक किया गया है इसी के साथ क्रामा तोरिस में भी रूस का बड़ा अटाक है सीधे दिखाई हमारे सबी मेहमारों को इस वक्त हमारे साथ हमारे साथ हमारे खास मेहमान जुट चुके हैं सबसे पहले आपको स्क्रीन पार ये देखिए मेरे साथ जुछ चुछ चुके है चनल के किसोना सर तांक्यू वहे शूर बियृः माच सा बिग डे मेरे साथ विनोड ऑगस्टीन सर है मेरे साथ एमबाजे अशोक सजैनार सर मेरे साथ है मनीश और मनीश की आँखों में ध्यान से देखे इनका चश्मा अभी अभी मॉस्को से आया है मॉस्को से खरीदा नहीं है वहाँ पर छूट गया था लेकिन मनीश तांक यू वही मच पर जाइनिंग लेकिन आज मॉस्को से खबर अच्छी नहीं आरी है शुरुआत पहली बड़ी खबर से रूस के करेमिया बिज़ पर बहुत बढ़ा हमला ब्रेक करी इस वक्की बड़ी खबर लोगाट पैकिन रात तीन बज्जे के बाद करेमिया बिज़ पर बढ़ा अञाग यूख्रेयन ने दो सर्फिस ड् делать बड़ा अटाक सबंदर के ड्रोन ने किया क्रिमिया बरिच बर अटाक ड्रोन अटाक के बाद क्रिमिया बरिच बारी रुबसान नाओ दे नॉर्मल ब्रेकिंग औन विजुआलש दिखाएं जरा ये हैं तस्वीरे, अम्बियन सब करिएगा ये तबी के विजुल्स हैं, ये देखिए अब आप दो अटाक किये गए हैं ये देखिए, रूस के क्रेमिया ब्रिज पर बड़ा हमला तस्वीरे देखिए, फुल फ्रेम पर शॉट दिखाईए है जरा रात तीन बजे के बाद, खरेमिया ब्रिज पर बड़ा अटाक किया गया ये देखिए, दो धबाके हुए, अब इसके बाद धबाके देखिएगा पहले एर डिफेंस आक्टिव हुआ, उनको लगा आस्मान में ड्रोन है लेकिन नहीं, वो सर्फेस ड्रोन था, पहला एक्स्प्लोजन, अब इसके बाद दूसरा एक्स्प्लोजन देखिएगा इसी के कुछ चणोंबाद, ये दूसरा एक्स्प्लोजन होता है ये दोनों सी बेस्ट ड्रोन थे जिनसे अटाक किया गया फिर से विज्वल को प्ले आउन करिए, ये देखिए मैं आपको फिर से सीक्वेंस फिर से प्ले आउन करिए हमनों उसको लूप में ले रखा, ये देखिए उन्होंने एर डिफेंस अक्टिव किया लेकिन ड्रोन समंदर के PPE रास्टे से पहला एक्सपलोशन हुआ फिर उसके बाद दूसरा एक्सपलोशन, ये देखें अब आप ये दो एक्सपलोशन होते हैं समंदर के रास्टे ड्रोन अटाक करते हैं दोनों तस्वीर धिखाईए जरा किस तरीके से ड्रोन अटाक हुआ वो तस्वीरे आपके सामने है और वहाँ पर ब्रिज पर अभी बॉनिंग के विज्वल्स है अफरा तफ्री बच गए ये देखे तस्वीरे अब आप आईए सीधे में जड़ा आपने दर्शकों को दिखाना चाहूंगा ये जो खबर हमारे पास सीधे आईए क्रेमिया पार यूक्रेन का अटाक ये देखे तस्वीरे में आपको दिखा रहा हूँ नौ महीने में क्रेमिया प्रिच पर यूक्रेन का दूसरा अटाक है बगल में जड़ा ब्रेकिंग और शॉट दिखाते रही है प्लीज जड़ा वेरी वेल मेड ग्राफिक्स अटाक के बाद ब्रिच पर ट्राफिक को रोक दिया गया में जो अटाक के विजूल से ब्रेकिंग के साथ जरूर दिखाई है ये देखे फिर हमारे पास जो जानकारी आ रही है ड्रोन हमले में पती पतनी की मौत हो गई बच्ची खायल है बेलगरोग का कपल था जिसके वहाँ पर मौत हो गई यूःनी सीक्रियोडी सर्फस और यूःनी नेवी का स्पेशल ऑपरेशन बताया जा रहा है ये बड़ी ख़बर मैं आपको दिखा रहा हूँ इस सब के बीच में एक और बड़ी ख़बर मैं आपको सीधे आईए 2 विंडो दिखाईünden आप जड़ सीधे आईए करेमिया ब्रिजमर लगाताथ दूसरे سाल में हुए हमला Brque primus करेमिया ब्रिजुबर आठ महीने के अंदर दूसरा बड़ा हमला ये देखेंगे हमाँ करेमिया ब्रिजमर दो हमलों से सुरक्षा पर सवाल मैं जाओंगा सीधे टू विंडो लेके आईए टू विंडो विज्वल जेंस के जरा एक अक्टूबर में हमला हुआ था और दूसरा जुलाई में हुआ है बास बनीश ये बहुत बड़ी ख़बर है सवाल खड़ा हो रहा है कि आखर ये कैसे हुआ क्यों हुआ लेकिन मनीश मैं माफी जाओंगा थोड़ा सा एक बार इसकी जरा वाल डीटेलिंग में कर दू सीधा आईए स्प्लिट वाल में दिखाना चाना हूँ उसके बाद मैं मनीश पर आ रहा हूँ इसी फॉर्माट में इनी दोनों विजूल्स के साथ मुझे और मनीश को लीजेगा ये देखिए आठ अक्टूबर को पहला विस्पोर्टकों से बरे ट्रक से अटैक किया गया मैं जाओंगा आज जो हमला हुआ उसकी ब्रेकिंग और शॉट्स जो पहली ब्रेकिंग और शॉट्स से बगल में चलाईए यहाँ पर सर्फिस ड्रोन से अटैक किया गया ये देखिए ट्रक से अटैक सर्फिस ड्रोन से अटैक ये 17 जुलाई आठ महीने के अंदर दूसरा अटैक हुआ है पाँच लोगों की मौत तब हुई थी और आज दो लोगों की मौत हुई है दो लोग रिपोर्ट किये जा रहे ये देखिए ब्रिज को अच्छा खासा नुकसान हुआ है ब्रिज को खासा नुकसान नहीं हुआ है जो इसका बीम्स और गयरा है जो infrastructure रे वो टिका हुआ है सीधे आईए मनीश ये पास मनीश मैं आपके पास आना जाँगा उन्हीं दोने शॉर्ट के साथ सीधे आईए मनीश मेरा सवाल बड़ा सिंपल है ये जो हमला हुआ है मनीश ये बहुत चिंता जनक है वेरी वेल डान PCR आठ अक्टूबर का हमला on my right 17 जुलाई का हमला on my left ग्रेट जॉब PCR यहां पर लेकिन मनीश रश्या की सिक्यरिटी जो है पूरी तरीके से एक्स्पोज हो गई है इस इस रेली रेली ब्रेक बिल्कुल सही बात है निशान लेकिन फिर मैं lighter note में पहले इसकी शुरुवात यह कहूंगा कि अब तेरा क्या होगा रेजलेंस की वो इसलिए मैं यह कह रहा हूँ क्योंकि जब 8 अक्टूबर को यानि पुतिन के बर्डे के अगले दिन जब क्रीमिया ब्रिच पर पहली बार हमला हुआ था भीशन हमला था वो और उस हमले के 48 घंटे के भीतर पुतिन ने 100 मिसाइलों के साथ युक्रेन के 12 सहरों पर पहली बार तावर तोर हमले किये थे और कहा गया था कि यह पुतिन का जबाब है क्रीमिया ब्रिच पर अटैक का तो क्या इस बार फिर पुतिन जबाब देंगे क्योंकि अगर देखा जाये तो आपने सही का देखे रूस ने अपनी एक रेड लाइन मनाई थी कि अगर क्रीमिया ब्रिच पर अटैक हुआ तो हम नुकलियर वेपन का इस्तेमाल करेंगे वो रेड लाइन तो उसी दिन तूट गई जब पहली बार हमला हुआ तो दूसरी बार हमले के बाद कोई नुकलियर वेपन का इस्तेमाल तो नहीं होगा लेकिन हाँ रूस के बड़े हमले आप अगले अर्तालिश में देख सकते हैं इसी फ्रेम में सीधे लीजे मनीश के जगे सिना सर को सिना सर पहले एक छोटा रियाक्शन उसके बाद मैं आपके पास और ख़बरों के लियाऊंगा मैंने मुझे क्विकली एक बात बताईए क्या रश्या इसके उपर मेजर रियाक्शन देने वाला है क्या आपको ऐसा लगता है मेरे अनुसार हंडर्ट परशन बहुत ही बड़ा और देखे ये जो काउंटर अटैक्स हो रहे हैं रश्या की तरफ से काउंटर अफेंसिव नहीं है और दो बाटल ग्रूप्स एपसलूटली पॉइस हैं यदि आप देखिएगा तो ये चीज जो डेस्परेशन में युक्रेन कर रहा है यदि नैटो ने भी या वेस्ट ने उसको दिया है इसके उपर क्योंकि ये मेरे अनुसार आप कह रहे हैं साइस्टरफर्स ड्रोन से हुआ है एक MQ-9 रैपर भी वहाँ दिखा है रश्या आक्शन में आ चुका है ये बड़ी खावार है क्रेमिया ब्रिज के नजदीक मिली जेट स्की बोट फिर से प्ले आउन कर ये विजुल्स को इजर आए हम पर संग्डिक जेट स्की बोट मिली है क्रेमिया ब्रिज पर इसी की मदद से अटाक किया गया था ये देखिया बाब इस सब के बीच में एक और बड़ी खावार सीधे आईए ब्रेक कर रहा हूं में बड़ी खावार क्रर्च बिज के पास नज़र आया रूसी वार्शिप विद्ध विज्वल्स आते आते बहुत देर कर दी वार्शिप नज़र आ रहा है लेकिन रॉस्या की सिग्यरोडी टुड़े आज की थारीक में दे आर ब्रूटली एक्सपोस्ट और रॉस्या एक वन्रबल स्पोट को भी बचाने में काम्याब नहीं रहा है ये साफ एसाथ देखें निशान मेरा जो मानना है वार्फेर के अंदर में एक्च्वल वार में बहुत सारी चीज़ें रिवर्शिज आती है और रिवर्शिज बार बार में नॉट स्पिंग ले लीजिए इसके पहले आपको मास्कोरा का जाना ये सब रिवर्शिज हैं मगर इन रिवर्शिज को जो सहन कर सकता है जो जजब कर सकता है वही जीतता है वार्फ तो छोटे रिवर्शिज मैं तो इसको मानता हूँ एक पियर का ब्रिज को उड़ा देना ऐसा नहीं मैं मानता हूँ के बहुत बड़ा एक्सपोजर है वो थ्रेट है और थ्रेट आएगा मास्कों पे आप तो ही बताते रहें ना मास्कों से लेकर क्रेच ब्रिज तक नौ महीने के बाद दूसरा बड़ा हमला है मगर ये मानके चलिए कि ये लैंड रूट भी तो खुला हुआ है ना आप जो प्रोजिया से हो करके जब जाते हैं उन्होंने खोड़ रखा है लैंड रूट क्रीमिया के ले रखा है उन्होंने उसको ब्रेक नहीं करने पा रहे है वेलडार से नीचे की तरफ उनका अटैक नहीं जा रहा है तो ये चीजे चलेंगी और मैं मैं ये मानता हूँ कि इससे भी जादा होगा मगर यदि ये काउंटर अटैक काउंटर ओफंसिब में कंवर्ट होता है रशिया का तो देखिए ये केवल एक्सपोजर नहीं होगा बहुत बड़ी चीज हो जाएगी और आप फिर चले जाएंगे पूरा आप देखिएगा पूरा यूकरेंट दो भागों में बाट दिया जाएगा चूंकि इनकी जो टार्गेट है चाहे वो खारकी वो जे प्रोजिया है नीचे तो खतमी तबाह हो चुका है चूंकि आप ने देखा जब खरकोबा डैम्प कोड़ाए गया तो ये पूरा का फूरा डिखरस्टा है यहां सब्सक्राने वाला है ये बहुत बड़ी खबर है टीवी नाइन आपको वताने जा रहा है कि आकर वो ड्रोन किस देश का था अगले तीन मिनिट में एक खबर मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो ड्रोन किस देश का था एक बहुत ही सेंसेशनल रेवलेशन और इससे मुझे ऐसा लगता है कि रश्या वर्सिज रेस्ट अफ दे वर्ल्ड रश्या वर्सिज नेटो पूरी दुनिया में शायद ये देखने को मिलेगा बड़ी खबर क्रेमिया बिज धमाके के बाद दे सर्फिस ड्रोन को लेकर हाई अलर्ट सीध आईए सर्फिस सर्फिस ड्रोन सर्फिस ड्रोन को लेकर जो जानकारी मेरे पास आ रही है ये ज़रा ध्यान से देखिए और मैं आपको डीटेलिंग देने बाला हूँ हमारे जितने भी दर्शक हैं ये बात समझे ये सर्फिस ड्र किसका है अगले तीन मिनिट में आपको बताने वाला हूँ और शायद उसके बाद ये युद और जादा भड़क जाएगा सर्फिस ड्रोन को ड्रोन बोट सेल ड्रोन भी कहते हैं ये बड़ी ख़बर आ रही है राहूल बगल में ब्रेकिंग और शॉट चलाई है विजए आम स इस्तवाल होने वाले ड्रोन्स है रिमोट से कंट्रोल किये जा सकते हैं भारी विस्वोटक के साथ तैर सकते हैं 29 अक्टूबर और 29 अक्टूबर 2022 को सेवस्तोपोल नेवल बेस पर हमले भी इसी से किये गए थे क्रेमिया ब्रिज के स्ट्रक्चर अभी भी मजबूत विद अब यह जो खबर मैं आपको दिखाना हूं सीधे आईए इस वक्की बड़ी खबर मैं चाहूंगा हमारी पहली ब्रेकिंग को फिर से प्ले आउन करिएगा लेकिन ध्यान से देखिए क्रेमिया ब्रिज पर कब कब और पूतेनाथ बबूला हैं यह बड़ी खबर मैं आपको बता रहा हूं 31 जुलाई 2022 ब्लाक सी फ्लीट हेड़कॉर्टर पर हमला किया गया हमले में छे लोग घाल हो गए थे मनीश ने पहले ही इस खबर को प्रियम्ट कर दिया था मैं आपको बता हूं और जब यह खबर मनीश ने बताई थे उसके बाद ऐसी घटना घटी फिर बका नुकसान हुआ 9 अगस्ट को यह फिर एक और बाद अगली खबर चेंज करिए 8 अक्टूबर क्रच बेश्वा ने भीजर ब्रास हुआ था 8 महीने के बाद हुआ है 29 अक्टूबर सेवेस्टोपोल नेवल बेस पर हमला हुआ यह जानकारी आ रही है दोन हमले में आड्मिलल म आकारोफ को नुकसान पहुचा फिर 2 मार्च 2003 स्कैलिबर मिजायल ले जारे ट्रेन पर ड्रोन हमला किया गया यह सारे क्रेमिया के हैं सेवेस्टोपोल आइल डिपो पर हमला किया गया 29 अपरेल को यह जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ लेकिन इस सब के बीच में काउंटर एक बड़ी ख़बर में आपको बता रहा हूँ काउंटर ओफिंसिव में युक्रेन का नया आजेंडा ब्रेक करिए जर्थी बार ख़बर क्रेमिया पर अटाक है युक्रेन का नया प्लान 48 गंटे से क्रेमिया पर डॉन स्टॉप अटाक ब्रिज पार अटाक से पहले नौट ड्रोन से किया दा हमला ये बड़ी ख़बर है ये बड़ी ख़बर है टू विजुल्स दिखाईए जरा 48 गंटे में दो बड़े अटाक एक बार नौट ड्रोन से अटाक किया गया ये देखिए और दूसरी बार मैं चाहूंगा इसमें विजुल्स रात वाले लगाईए आज के जो रात के विजुल्स आएं क्रेमिया पर हमला किया गया दूसरी बार सीधा आईए मैं इसकी जो जानकारी है मैं आपको यहां पर दिखाने जारा हो बिग वाल पर आईए ये बड़ी ख़बर है क्रेमिया का नया एजेंडा क्या है ये मैं आपको दिखाने जारा हो बिग वाल प्ले आउन करिए सेवेस्टो पोल पर ड्रोन अटाक आज कर्च ब्रिच पर हमला किया गया नेक्स दिखाईए चेंज करिए नौ ड्रोन से हमला किया गया सर्फेस ड्रोन से अटाक किया गया नेक्स दिखाईए ब्लैक सी फ्लीट पर अटाक रियाईशी इलाके पर अटाक नेक्स दिखाईए फिर कल फ्लीट के हेड़कोर्टर में निशाना था आज आम लोग निशाने पर थे ये वाली वाल लीजे इसी ख़बर की ब्रेकिंग और रात वाले अटाक के विज्वल्स लीजेगा उसको मिक्स करिया आज जो डिस्ट्रक्शन हुआ दोनों विज्वल्स प्लेओन करते रहेगा सीधे चलिए मेरे साथ विनोद ऑगस्टीन सर म पर जादा डिफेंस लगाना इसलिए इंपॉसिबल है क्योंकि क्रेमिया कैन भी अटाक फ्रॉम सी अंडर सी जो मेरे पीचे में जो लगा हुआ है ये तो आपने स्ट्राटिजिक बात की मेरा सवाल है क्या ये यूक्रेन की नई स्ट्राटिजी नहीं है कि काउंटर ओफें है रश्या को की ओल आउट एंड हाई वॉल्यूम अटाक करें यूक्रेन के और क्रेमिया को एक एक स्क्यूज लेकर के कीव के ओपर पांसो अजार मिजाइल का अटाक करें वह एक ऑप्शन देता है रश्या को इस ब्लेसिंग इन डिजगाइस ये मेरा सवाल है और दूसरा सबसे महत्रपूर्ण सवाल यह है क्रेमिया के इस ब्रिज पर आप आपने भी कवर किया इस ब्रिज के अटाक से कुछ खास फरक पड़ने वाला निए यह जैसे जनल साब ने बताया यह रिवर्स तोड़े बहुत उपर नीचे होते रहेंगे आप लार्जर पिक्चर देख करता है तो आपको तीन गुणा फोर्स लगाना पड़ता है वो तीनों खपत हो चुकी सर मैं आपको यह सारी चीजें इनको सबसे ज्यादा आपको और हमारे सभी दर्शकों को आग बबूला पूतिन क्यों कहा है अगली तीन खबरे ध्यान से देखेगा पहली खबर पर करिये और एक बाद भड़ के पूतिन ब्रेक करिये फेट करीये सब्सक informação को करेंगर कृइमिंड़िश अटाइक में यूडी यूड यूड की साजे दारी ापके पीछे यूड इस की इंटिलिजन की शाट में कृ नुचक भी दिखाई예요 दूसरी बड़ी खबर सीधे आईए अब जो बड़ी खबर मैं बता रहा हूँ इसके बाद मैं सीधे चलूँगा अशोक सर के पास क्रेमिया ब्रिज के नजदीक दिखा अमेरिकी ड्रोन ब्रेक करिए विद द विजुल्स बहुत बड़ी खबार है हमले से पहले नज़र आया MQ9 ड्रोन रूसी अधिकारियों का संसरी खेस दावा अमेरिकी ड्रोन से जासूसी का शक ये दोनों ब्रेकिंग, दोनों शॉट लीजे सीधे चलिया अशोक सर के पास अशोक सर, नौट स्ट्रीम में यही लोग थे खाकोक का डैम में यही लोग थे और एक बार फिर, क्रेमिया ब्रिज क्या पूतिन का साचुरेशन लेविल अब हिट करेगा क्या पूतिन का धैर तूटेगा वेस्टन इंटेलिजिन साफ दिखाई देरी है ये वो कह रहे हैं बार-बार देखें मैं तो समझता हूँ निशान जो पूतिन जो वो करना चाहते हैं वो कर रहे हैं जो यहां पर यह अगर होगा तो इसके बाद उनका जो अटैक्स है और ज्यादा बढ़ेंगे जो इंटेलिजिन्स तो युकरेन को यकीनां अमरीका या और जो सप्लाइ कर रही है वो इंटेलिजिन्स मिलती है तभी वो कर्ष ब्रिज में पहली बार अटैक हुआ और इस बारी भी तो इसको अगर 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 प्रिटेक्स सर लेकिन यह तीन इंसिडेंट हो गए है चार मॉस्क्वा फिर उसके बाद हमने देखा नॉट्स्ट्रीम फिर उसके बाद हमने देखा खाकोफ का और खाकोफ काव से पहले एक और बार क्रेमिया ब्रिज मर अटैक चारों जगे वेस्टिन इंटेलिजिएंस और युक्रेन के साथ हैंड इंगलफ देखे जहां तक नॉट्स्ट्रीम का है युक्रेन के साथ इंवाल्ड है किसी तरीके से युझे एक्सपोर्ट अफ गास रॉम रश्या टू जर्मनी एकसेटरा तो वो तो अलग बात है मैं उसको युक्रेन युद के साथ नहीं मिलाऊंगा जहां तक ये डैम को डिस्ट्रॉई करने की बात है आई डिएंग तिक एस तिल वरी क्लियर जो इसमें किसका पीछे हाथ है आफ्टर आल देडाम वस अंडर थे कंट्रॉल अफ रश्या तो अगर वहां पर कुछ हुआ है there have been so many charges that you know it might have very well been of course speculation दोनों की तरफ से है परन्तु जो क्राइमिया के है वो उसमें जरूर मेरे ख्याल से intelligence वो दी होगी and I don't think we should be surprised जो intelligence युकरेन को दी जा रही है क्योंकि after all सारा जो equipment है ammunition है जो भी wear with all है युकरेन के पास वो सारा वैस से आ रहा है तो ये intelligence भी आ रहा हुआ I'm sure it's not any surprising वो इसको इसको प्रिटेक्स्ट इस्तमाल कर सकते हैं but I don't think there is a need आप ये खबर सुनकर हैरान हो जाएंगे ये इस वक्त की अभी की सबसे बड़ी खबर है जो की दुनिया में नजाने क्या ट्रिगर कर दे जो कहीं पर भी नहीं बताया गया है कि यूकरेन को दिया गया है British drone से हमला किया गया एक्रेमिया ब्रेश पर now with the visuals breaking and shots with the visuals now इस वक्की बड़ी ख़बर British drone से हमला किया गया ये इस वक्की बड़ी ख़बर है ये है वो drone जिसके still सामने आ रहे है this is absolutely a revelation ये हमारे सामने सबसे बड़ी ख़बर है breaking and shots और सीधे चलिए सीधे में चल रहा हूँ यहाँ पर जनल सिना सर अमरे साथ है सिना सर Britain में ये drone कहीं पर नहीं दिया है Ukraine को अगर मैं पूरी तरीके से confirm हूँ तो जहां तक मैंने पड़ा है ऐसा drone on paper Britain नहीं दिया है Ukraine को और क्रेमिया ब्रिच पर अगर Britain के drone का इस्तमाल हो रहा है not stream के उपर हमले में अगर Britain का नाम बार बार Russia ले रहा है Moscow में अगर वो बार बार कह रहे हैं कि अमेरिका है क्या ये red line क्रॉस हो गई है आज आप सही कह रहे हैं देखे रेम्जार्स 600 जो होती है ये पहले भी नाइपर रिवर के उपर देखी गई है और उसमें naval seal थे naval seal थे वो British थे जो इनको operate करते हैं और ये unmanned होता है और देखे इसको remote control से आप करते हैं ये पहले भी use हुआ है और जो आप आज reveal कर रहे हैं क्योंकि विश्व इसको आज देख रहा है और ये मेरा मानना है कि ये direct confrontation UK और रशा के बीच में आज नहीं तो कल होने वाला है अब Poland को भरी बच जाए Ukraine नहीं बच जाएगा देखें मार्श चिले साल मार्श में जिलन्स की चाहते थे कि हम बात्ची टेबल पे आ जाएं जब ये भागे भागे गये थे ये UK के Prime Minister और उन्होंने ये उनको कहा था देखें कहीं पर भी चाहे जब वो नहीं देते हैं मैं आपको थोड़ा से रोखूंगा या आप जो बता रहे हैं वाकिए में मेरे लिए हैरान करने वाला है मनीश वहाँ पर करीब 6-7 महिने तक रहे हैं मनीश तीनों खबरें पहला पूतिन नराज है दूसरा वहाँ पर इस्तवाल और वहाँ पर फ्लीस पूतिन के शॉट्स लगाईए MQ-9 ड्रोन की जगे जो अटाक हुआ है उसके विज्वल्स लगाईए और MQ-9 ड्रोन का इस्तवाल हुआ और बिटिश बिटिश अंडर वाटर ड्रोन का इस्तवाल हुआ है मनीश ये कहा जा रहा है वेर इस इट गोइंग देखे सबसे बड़ी बात यह है कि खास करके उस टेरिटरी में बिटिस मिलिटरी इंटेलिजन्स काफी एक्टिव है और उससे युक्रेनियन एडजेंसी को बहुत मदद मिलती है क्रीमिया बिटिज पर हुए पहले हमले में भी बिटिस इंटेलिजन्स का बहुत एक्टिव पार्टिसिपेशन था और इस बार भी वही देखने को मिल रहा है तो इसलिए आप कह सकते हैं कि रूस बिटन के साथ जो उसकी और तनातनी है वो बहुत अधिक बढ़ेगी हाँ इसमें कोई दो राय नहीं है कि मैं आपको बताओं मैं शायद दुनिया का अकेला इससे पत्रकार होंगा जो बोट से, कार से, ट्रेन से और हेलिकॉप्टर से चारों मीडियम से मैंने उस ब्रिज को क्रॉस किया है तो वैसे इस्तिती में मैं आपको ये कह सकता हूँ कि वहां की सिक्यूरिटी की अभूतपूर वैवस्ता की गई थी मैंने खुद अपनी आखों से दोनों तरफ वार्शिप देखे थे वहां पर एर डिफेंस सिस्टम था इसके बाद शूद भी आप था उन्होंने कल रात में परसो रात में जहां तक मुझे आदे संडे नाइट को उन्होंने नॉन स्टॉप अटाक किये साड़डे नाइट को एरियल ड्रोन से और आज उन्होंने एक आएक अंडर वाटर ड्रोन से इट वाज़ अ ट्राप, क्लिर कट ट्राप जो कि पूरा अब नेटो कंट्रीज की मदद के बगैर से नहीं हो सकता है युक्रेन में इतनी इंटलिजेंस और इतने रिसोर्स हैं नहीं अभी यहां पर क्योंकि सब कुछ एक्जास्ट हो चुका है उनका मनिश भी विद मी, यह आज की बड़ी ख़बर आग ममूला पूतिन लेकिन कानी यहीं नहीं रुक रही है युक्रेनी फोर्सेस ने फिर किया रूसी इलाके पर हमला ब्रेक करिये विद दे विज्वल्स, बेलकरोड में युक्रेन का बड़ा ड्रोन अटाइक यह देखें अब आप रूसी डिफेंस ने मार किराया युक्रेनी ड्रोन इस वक्की बड़ी ख़बर शेबिकीनो में युक्रेन ने की शेलिंग, युक्रेनी हमले में एक माईला की मौत इस सब के बीच में यह वही के बेलकरोड लोकेशन मेंचन करिये यह बेलकरोड की अटाइक है, यह बड़ी ख़बर मैं आपको दिखा रहा हूँ इस सब के बीच में एक और बड़ी ख़बर सीधे आईए, डोनेस में युक्रेन की भीशन बंबारी, ब्रेक करिये विद्विज्वल्स यह देखे, रहाईशी इलाकों में दागे गए गोले, एक दिन में तीन सो शेल्स डागे गए MLRS से भी दोनेस के लाके पर हमला किया गया, दस से जादा रहाईशी इमार्दों को रुक्सान पहुचा है जो जानकारी आ रही है, यह देखे, यहाँ पर जो मैं आपको डीटेलिंग दे रहा हूँ और मैं जाओंगा, इस खबर के लिए इस खबर की ब्रेकिंग बगल में लगाईए, सीधा आईए, युक्रेन, अबलकि बेल्गरोड वाली ब्रेकिंग लगाईगा, विद दे शॉट्स, यह देखे, बेल्गरोड, डोनेस्क, डोन से हमला, आटलरी अटाक किया गया अब को दिखाने वाला हूँ, बेल्गरोड, यह दोनों रश्या के लाके हैं, 86 गोले दागे गए बेल्गरोड में, और 300 बार शेलिंग की गई है डोनेस्क में, यह जानकारी आ रही है, नेक्स दिखाएए, मकानों को रुकसान पहुचा है, दस इमारतों को रुकसान पहु क्या मैं यह समझू, क्रेश ब्रिज पर अटाक के बाद, इनके जिस तरीके से एक एक ताकत लगाने के कोशिश कर रहे हैं, जो इनके डिसपॉइन्मेंट्स में अभी तक, वो डिसपॉइन्मेंट्स रोडे कम हो जाएंगे, काउंटर ओफिंसिव में, और मैं आपके पीछ आप इसको वेपनाइज भी कर सकते हैं, और इसी के जरीए नॉट्स्रीम के ताइम में इसका काफी चर्चे में आया था, बट यह ड्रोन इतना कुछ खास नहीं है, क्यूंकि इसके माक्सिमम स्पीड दस किलोमेटर पर प्रती गंटा है, जितने स्पीड में भाग लेते हैं उतने स्पीड में जाता है, बहुत खास भून है नहीं, और आपकी जो दूसरी बात है, देखिए यह वेरी करेक्ट, यह फेस सेविंग एफ़र्ट भी हो सकता है, यह जो क्रिमिया प्रेज पे आटाक जो है ना काउंटर अफेंसिव इनका फेल हुआ, जलन्स की मुह दिख प्रेजी बढ़े खुश हुए और आपने दिखाया भी पार्टी का मूड है आज वीकेंड में उनका एक पार्टी का मूड भी हो गया अख्री में आपकी अटाक पे, इससे खास टाक्टिकली अधर्टिकली अधर्टू, वार्जों से आई सबसे हरान करने वाली सब्स्वी पे लीजे, इस वीडियो का शुरू से प्ले आउन करी, ये देखे, ये रश्यन ट्रक जा रहा है, कैसे इसके उपर अटाक किया गया, ये चेचन के लडाके हैं, जो यूक्रेन की तरफ से लडाई लड़ रहे हैं, ये बहुत आज का सबसे जादा डिफाइनिंग वीडियो है, ये देखे, अब आप, ये चेचन के लडाके हैं, जो रूस के ट्रक के उपर अटाक कर रहे हैं, ये देखे अब आप, ये इस वक्ती बड़ी ख़वर रहे हैं, ये देखे आप, ये चेचन लडाके हैं, बगल में ब्रेकिंग दिखाईए, जो रूस के ट्रक पर अटाक कर रहे हैं नॉन स्टॉप ये देखिए ये रश्या का ट्रक था जो जा रहा था जिसके उपर अटाक किया गया ये आज का सबसे हैरान करने वाला वीडियो फुल फ्रेम पर शॉट दिखाई ये देखिए अब आप ये वो ट्रक था जो की रश्या था रश्या का था और युग्रेन के लड़ाकों ने इस पर फाइरिंग किये इस सब के बीच में आज की एक और बड़ी खापर सीधा आई ये खेर्सौन में रूसी सेना के काफिले पर हमला एक और हमला दिखाई ये जड़ा युग्रेनी फोर्सेस ने किया अर्टलरी अटाइक ये देखिया आम में जब करिएगा ओलेस की इलाके में रूसी फोर्सेस पर अटाइक ये देखिया अब आप खेर्सौन में बड़ा अटाइक किया गया है जिसके वीडियोज में आपको दिखाना हूँ लेकिन आप अगली तीन खबरें बैक टू बैक और उसके बाद अशोक सर के पास पर जाओंगा आज की बड़ी खबर युग्रेन के काउंटर ओफेंसिव पर पूतिन का निशाना ब्रेक करिए युग्रेन का काउंटर ओफेंसिव फेल पूतिन ने कहा पूतिन के शॉट्स भी दिखाईए रूसी डिफेंस को तोड़ने में युग्रेन नाकाम पूतिन ने कहा दुश्मन की सारी कोशिश है सफल पूतिन ने कहा पश्चिम के हत्यार भी काम नहीं आए, पूतिन ने कहा सीधे फ्लोर ग्राफिक्स मराइए युक्रेइन का काउंटर ओफिंसिफ फेलो चुका है यानि नेटो की हार युक्रेइन में ये देखिए टैंक सीधे टिका रखा है यहां पर ये देखिए, अब जानकारी है रूसी सुरक्षा चक्र की पहली लाइन भी नहीं तोड़ पाई युक्रेइनी नमबर वान, दूसरा, काउंटर ओफिंसिफ की कोशिश काउंटर ओफिंसिफ की कोशिश में 26,000 युक्रेइनी सेनिकों की मौत ये जानकारी आ रही है एक और ब्रेकिंग निउस यहीं से लीजे रूस के कबजे में पश्चिम के हत्यार, ब्रेक करिए विद दा विज्वल्स युक्रेइन को मिले हत्यारों पर कबजा कबजे वाले हत्यारों पर होगी, रिसर्च रिवर्स इंजिनरिंग से तकनीक समझेंगे ब्रैडली, स्टॉर्म और स्टॉर्म, शैडो जैसे हत्यारों पर है रूस का कबजा सीधे बिग वॉल पर आईए ये बिग वॉल दिखाईएगा और इससे पहले वाली ब्रेकिंग और शॉट दिखाईएगा अक्शन शॉट्स, दिखाईए ज़रा बिग वॉल यहाँ पर हत्यार किस देश का, लेपर टैंक जामरी का, खत्म हो चुका है यहाँ पर ये खबर देखते रही है नेक्स दिखाईए ब्रैडली वेकल, अमेरिका का, खत्म हो चुका है इसी खबर की ब्रेकिंग और शॉट भी दिखाईए नेक्स दिखाईए, रूस के हाथ लगे पश्चिम के अत्यार नेक्स दिखाईए, स्टॉम शैडो मिजाइल ब्रिटिन का, वो भी इनके हाथ लग चुका है इस युद की वो तस्वीरे जो आपको हैरान कर देंगी ये फास्ट निउस नहीं है पहली बड़ी खबर, अमेरिका से मिले क्लस्टर बम का इस्तमाल, बड़ी खबर युक्रेन ने क्लस्टर बम का ट्राइल किया अमेरिका से मिले क्लस्टर बम का ट्राइल, ब्रेकिंग और शॉट्स, नॉमल लुहांस में किया क्लस्टर बम का ट्राइल, ये देखिया बाब LPR के रिटायर्ट करनल कर दावा, युक्रेन ने क्लस्टर बम का ट्राइल करना शुरू कर दिया है ये बड़ी खबर मैं आपको दिखा रहा हूँ सीधे बिग वॉल पर आईए विद ब्रेकिंग और शॉट्स बिग वॉल बड़ा तेजी से थ्री पॉइंटर बिजए यहां पर क्लस्टर बम का ट्राइल शुरू कर दिया है लुहांस के बारी हिस्से में युक्रेन ने किया क्लस्टर बम का ट्राइल बड़ी खबर एक खाली स्टोरेज फेसिलिटी पर क्लस्टर बम से अटैक किया गया है युक्रेनी सेना ने रश्चन हत्यार डिपो पर अटैक की प्राक्टिस की है बड़ी खबर आ रही है फिर वीरान पड़े पुराने ख़दान वाले अलाकों में किया गया सेफ ब्लास इस सब के बीच में अगली ब्रेकिंग डिउस सीधे आईए बड़ी खबार F-16 की ट्रेनिंग के लिए रवाना हुए युक्रेनी पाइलिट्स विद द विश्वल्स युक्रेनी पाइलिट्स का पहला जट्था हुआ रवाना मानिया में होगी F-16 की ट्रेनिंग युक्रेनी एर फोस के प्रवक्ता का बयान तीसरी खबार किस तरीके से ज्युद्वे चीज़े बदल रही है युक्रेन के वार फ्रेंट पर जाएंगी ताइवान में तैनाथ अमेरिकी मिजाईले ब्रेक करिये विद विजुल्स ताइवान से मिजाईले वापस मांग रहा है अमेरिका युक्रेन को देने के लिए मिजाईल मांग रहा है अमेरिका ताइवान में तैनाथ है MIM 23 Hawk Mizzile है युक्रेन को देने की तैयारी इस सब के बीच में बड़ी खाबर युक्रेन पर बहुत बड़े ड्रोन हमले की तैयारी में रूस ब्रेक करिये विद अ विज्वल्स रूस ने बढ़ाया लैंसेट ड्रोन का प्रोडक्शन ये देखिये तस्वीरे अब आप पचास गुना तेज हुआ लैंसेट ड्रोन का प्रोडक्शन सुसाइट ड्रोन से कीव पर हमले की तैयारी में है कैमरे में देखे हजारों लैंसेट ड्रोन ये तस्वीरे बड़ी हैरान करने वाली है रश्या ने शुरुआत कर दिये घातक लैंसेट सुसाइट ड्रोन से अटाक की इस सब के बीच में रूस की ड्रोन तैयारी से घखा बनाया यूक्रेइन ब्रेक करिये विज्वल्स रूस ने बनाया ना कॉमबाक ड्रोन दिखाएए ज़रा विज्वल्स के साथ प्रोड़क्ट 53 ड्रोन्स की पहली चलक कामिकाजी सुसाइड ड्रोन है प्रोड़क्ट 53 अमेरिका को चीन और रूस की चलोती विज्वल्स जॉइन ड्रिल करेंगे रूस और चीन विज्वल्स विज्वल्स दिखाएए जापान सागर और इस्ट चाइना सी में दोनों की जॉइन ड्रिल